हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक मैं हूं सुवेल खान और सीचेन एक्सपर्ट चैनल में आपका स्वागत है विकाज इफ वांट टू बीकम एन एक्सपर्ट लर्न फ्रम एक्सपर्ट और आज के इस वीडियो में हम है लेक्चर नमबर ट्वेंटी फोर में जिसके अंदर में हम सीखेगे कि सेट के अंदर में पॉप और रिमूफ का क्या काम होता है तो वीडियो को लास्ट तक देखना प्लीज ना भूलिए क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ही सिंपल और असान भाषा में मैं आपके लिए यह कोर्स लेकर आया हूँ ठीक है तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलिए तो ठीक है पॉप और रिमूफ से क्या होता है चलिए देखते हो दुनों में डिफरेंस क्या है मेरा यह सेट है ए पगर मैं लिखते हूँ ए डॉट पॉप यह मैंने आपको लिस्ट वगर हमें भी सिखा है ताकि पॉप से क्या होता है कि कोई भी वैल्यू को आप निकाल सक अगर आप कुछ भी नहीं लिखते हो तो फर्स्ट वैल्यू को निकाल देगा लेकिन अगर मैं उसके अंदर कुछ लिखू तो जैसे कि मुझे फाइव निकालना है तो यह देखिए नहीं होगा कि सेट के अंदर में कोई भी आर्गुमेंट नहीं लेता है तो आपको अगर फर्स्ट वैल्यू निकालना है तो आप पॉब लिके वह अपने आप निकाल देगा लेकिन कोई पर्टिकुलर वैल्यू निकालना है तो आप नहीं निकाल सकते हैं लेकिन अगर कोई पर्टिकुलर वैल्यू निकालना है तो उसके लिए नेक्स्ट ऑप्शन पाइटन ने आपको दिया है सेट के अंदर में वह रिमूव के मदद से आप जिसको चाहे उसको ही निकाल सकते हो जैसे कि चलिए मैं आपको दिखाऊ एंडॉट आता है नेक्स्ट है आपका रिमूव देखो इतनी सारी चीज़ आपको मैंने बता चुका हूँ अगर आप इस लेक्चर में नहीं हुए तो यह सारी चीज़े जानने के लिए इस पिछले लेक्चर देखिए आप ठीक है चैनल का नाम है CCN Expert वहां पे जाके सर्च करिया आपक हैं कि पॉप के अंदर में हमने 5 को निकालना चाहा तो नहीं निकला यह वह हो है वे स्ट वैल्यू को निकालता है लेकिन रिमूव के मदद साब मुझे 5 को निकालना है तो सी हो निकल गया अब मैं ए लिग तो 5 इसमें से जा चुका है pop और remove में यही फरक है set के अंदर में pop के अंदर में कोई भी argument नहीं लेता है आपको वो pop देना पड़ेगा वो first value को निकाल देगा इसी तरह से अगर आप remove के मदद से आप किसी भी value को निकाल सकते हो remove को आप खाली नहीं रख सकते सी आपको demo lecture फ्री मिलेगा और मैं 100% expertization guarantee देता हूँ आपको expert बनाने की because if you want to become an expert learn from expert और अगभी तक अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो please कर लिजे ताकि आप हमसे जुड़े रहे और notification को ज़रूर प्रेस करिए बैल आइकन को ताकि आप कोई भी update मिस्त ना करे thanks for watching and thanks for your love and support